Hello friends, welcome to channel Masters of Botany again और मैं हूं विनय कुमार सिंह। मैं कवर कर रहा हूं plant families का और आप जो दो नई families आप पढ़ने वाले हैं वो है आपका ऑर्डर मिरिटेल्स का। ओके, तो सबसे पहले इस ऑर्डर में जो इम्पोर्टेंट Family है वो है Myrtaceae, इसे मिर्टल Family भी कहते हैं। प्लेसमेंट अगर हम इसका देखते हैं तो ये है डाइकोटिलेडन्स के पॉलीपेटाली में रखा हुआ है और पॉलीपेटाली में भी कैलिसीफ्लोरी में भी रखा गया है। ऑर्डर मैंने बताया आपको मिर्टेल्स। इस वीडियो में मैं आपको Myrtaceae और Lythraceae दो families के बारे में बताने वाला हूँ। ओके, तो सबसे पहले Myrtaceae को देखते हैं, इसके सेलिएंट फीचर्स का। इसके सेलिएंट फीचर ये है, जो कैरेक्टर इसको सारी Family से अलग बनाते हैं, कि इसमें मोस्टली श्रब से आपको ट्रीज ही मिलते हैं। बार्क इसका फ्लेकी होता है, मीन्स आप देखेंगे बार्क इसका फ्लेक्स जो होता है वो, जैसे आपने गुआवा के अगर आपने ट्री को देखा होगा तो फ्लेक के रूप में वो छिल के निकलता है। तो इसके जितने सारे मेंबर होते हैं वो लगभग उनका बार्क फ्लेकी होता है। यूकेलिप्टस आपने देखा होगा, फ्लेकी बार्क्स होता है उसका। लीफ जो होता है ग्लैंड डॉटेड होता है, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं जो यूकेलिप्टस का प्लांट होता है अगर आप उसके लीफ को रब करते हैं तो उसमें महक होती है। ठीक, तो bark flaky, leaves gland dotted और एंटायर लीफ का मार्जिन होता है, मतलब सेरेशन वगैरह नहीं होगा। स्टेमन्स यहाँ पे ज़्यादा पाए जाते हैं, जैसे आपने रोजेसी वगैरह में देखे थे वैसे यहाँ पे भी स्टेमन पाँच या दस नहीं होते, बहुत ज़्यादा स्टेमन्स होते हैं। जैसे आपने यूकेलिप्टस का फ्लावर देखा होगा, गोवा का फ्लावर देखा होगा, ओवरी यहाँ पे इंफीरियर होती है। अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट जेनरा की तो वो हुआ यूकेलिप्टस, जिसे आप सफ़ेदा बोलते हैं। तो बहुत कॉमन प्लांट है, लगाया जाता है, बहुत लोग इसका कल्टीवेशन करते हैं। फिर आता है आपका सेकेंड साइजियम कम्युनी, जिसे जामुन आप बोलते हैं, ब्लैकबेरी, ठीक है, बहुत कॉमन है। फिर थर्ड जो इम्पोर्टेंट प्लांट है इसका साइडियम गुआजावा, गुआवा जिसे आप हिंदी में अमरूद बोलते हैं। मेलिकुआ और कैलेस्टमॉन जिसे बॉटल ब्रश कहते हैं, वो भी प्लांट जो है इसी Family का मेंबर है। तो कुल मिला के आपने देखा क्या, मेनली इसमें जो इस Family के मेंबर्स हैं वो मेनली फ्रूट यील्डिंग Plants हैं, टिम्बर या ऑर्नामेंटल्स भी होते हैं। तो ये था आपका Family Myrtaceae. ध्यान रखिएगा मिरिटेल्स ऑर्डर से बिलोंग करता है। ओके, तो कैलिसीफ्लोरी में और भी जो ऑर्डर्स थे अभी तक हमने पढ़ा, दो मेन ऑर्डर्स हैं, रोजेल्स और मिरिटेल्स। ये रोजेल्स से कैसे डिफर है, आपने रोजेल्स में देखा था कि लीव्स वहाँ पे स्टिप्यूलेट था, ठीक है, रोज रो, अगर आपको रोज़ का प्लांट याद हो वहाँ पे स्टिप्यूल पाया जाता है। पर मिरिटेल्स के ऑर्डर वाले जो Plants होते हैं वो एक्सटिपुलेट होते हैं, मीन्स वहाँ पे स्टिप्यूल आपको नहीं मिलता है। ओके, अगर मैं Plants की बात करूँ तो जो मैंने कैप्चर किया है ये कैलिस्टमॉन है, जिसे आप बॉटल ब्रश कहते हैं, ठीक है, बहुत हैंडसम लुकिंग प्लांट है ये, लोग अपने गार्डन में या अपने घर के बाहर ये प्लांट लगाते हैं, ठीक। और ये दूसरा प्लांट है, गुआवा का प्लांट है। इसका आप फ्लावर देख रहे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो इसका यूनिक कैरेक्टर है इस Family का कि यहाँ पे स्टेमन का नंबर बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे आपको ये जितना सारा दिख रहा है ये स्टेमन है, और बगल में आप देख सकते हैं गुआवा का फ्रूट भी आप देख सकते हैं। ओवरी इन्फीरियर है, जो गुआवा के ऊपर आप देख रहे हैं जो निकला है ये कैलिक्स का पोर्शन है। तो जो मैंने आपको बोला था जो ओवरी इन्फीरियर का मतलब होता है कि फ्लावर के पार्ट्स ऊपर रहेंगे, तो कैलिक्स जो होता है वो ऊपर रहता है, इसीलिए अमरूद के आगे आप जो हिस्सा देखते हैं ये बचा हुआ कैलिक्स लगा हुआ होता है। ओके, नेक्स्ट Family की बात करते हैं Lythraceae, जिसमें आपका प्यूनिएसी भी आता है। एक्चुअली मैंने यहाँ पे ये इसलिए लिखा है क्योंकि जो मेन इसका प्लांट है आपका अनार, आपने देखा होगा, ठीक है, वो उसका जो classification है थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक था, कभी-कभी बहुत सारे साइंटिस्ट ने उसे अलग किया है, अलग से Family में रखा है प्यूनिकेसी, और बहुत सारे साइंटिस्ट ने उसे मर्ज किया है Lythraceae Family में। ओके, तो मैं यहाँ पे Lythraceae Family में ही रखता हूँ प्यूनिएसी को, ठीक है। और इसका कॉमन नेम क्या है Lythraceae Family का, लूज स्ट्राइफ Family इसे बोलते हैं। प्लेसमेंट मैंने आपको बताया कि इसका प्लेसमेंट जो है ये भी कैलिसीफ्लोरी के अंदर आता है और मिर्टेल्स का ही एक मेंबर है। सेलिएंट फीचर्स की अगर हम बात करें तो इसका यहाँ पे आप जो लीफ देखेंगे वो अपोजिट होता है, ठीक है, सिंपल होता है, इंटायर होता है। हाइपेंथियम यहाँ पे पाया जाता है। हाइपेंथियम मैंने आपको बोला था जब कैलिस कोरोला मिल के ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर बनाए तब उसे हाइपेंथियम बोलते हैं। एक और जो यूनिक कैरेक्टर है इस Family का कि यहाँ का जो पेटल होता है वो क्रम्पल्ड होता है। जैसे एक जगह एक Family में आपको और पेटल्स कम क्रम्पल्ड मिला था, वो अगर मैं याद कर पा रहा हूँ कौन सी Family थी, याद आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। पेटल्स वहाँ पे क्रम्पल्ड थे, एक Family थी वहाँ पे, हाँ पेपावरेसी Family में आपको पेटल पेटल्स जो है क्रम्पल्ड मिलते थे। ओके, तो यहाँ पे भी तो दो कॉमन चीज़ है, पेटल क्रम्पल्ड जो है यहाँ पे भी होता है, और यहाँ पे पेटल दो वर्ल में होता है, मीन दो सीरीज़ में। अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट जेनरा की तो लिथ्रम जो है जिसे लूथ स्ट्राइफ ही बोलते हैं, उसी के नाम पे इसका Family का नाम पड़ा है, तो वो इम्पोर्टेंट जेनरा है। लासोनिया इनर्मिस, अगर आपने देखा होगा मेहंदी के प्लांट बहुत लोग लगाते हैं अपने घर के बाहर, वो भी इसी Family से बिलोंग करता है। वुडफोर्डिया फ्रूटिकोसा एक ऑरेंज कलर का फ्लावर होता है, श्रब जिसे लोग लगाते हैं घर के बाहर। प्यूनिका ग्रेनेटम एक प्लांट है, अनार जिसे बोलते हैं, यहाँ पे भी लोग बहुत लगाते हैं, ठीक है, और फ्रूटिंग उतना अच्छा नहीं होता है यहाँ पे।
ट्रापा बाइस्पिनोसा अगर आपको सिंघाड़ा पता होगा कि लोग लगाते हैं, और ये कौन सा है, हाइड्रोफाइट ये प्लांट है, ठीक है। ट्रापा बाइस्पिनोसा ये भी इस Family से बिलोंग करता है, जहाँ पे इसके कैलिक्स जो होता है स्पिनोज होते हैं। ये भी कई बार पूछा जाता है Exam में। और एक प्लांट जो आपको पता नहीं होगा शायद, पर अगर आपके राइस फील्ड होता है तो वहाँ पे जब राइस कटने वाला होता है उस टाइम पे आप देखेंगे तो अम्मानिया का बड़ा प्लांट ग्रो करता है, ठीक है। तो आप ये भी नोटिस कर सकते हैं। चलते हैं फ़ोटोज़ अगर हम देखते हैं तो यही है अम्मानिया का प्लांट जो मैं बात करता हूँ। अगर आप देखेंगे राइस के फील्ड में ये बहुत कॉमन प्लांट है, लगभग भरा हुआ होता है, ये पूरा का पूरा राइस का फील्ड इससे भरा हुआ होता है। जब राइस हार्वेस्टिंग के टाइम आता है तब ये उस समय भरा रहता है, ठीक है। तो ये अम्मानिया का था प्लांट। और अगर इस प्लांट की मैं बात करूं तो आप इसे बहुत अच्छे से पहचानते होंगे, ये अनार का प्लांट है, यहाँ पे फ्लावर है, ठीक है। यहाँ पे आप आराम से देख सकते हैं पेटल जो होता है लग रहा है किसी ने इसे कुचला हुआ है, तो इसी को हम बोलते हैं पेटल्स जो होते हैं वो क्रम्पल्ड होते हैं। स्टेमेंस आप देख सकते हैं दिख रहा है, न्यूमेरस होते हैं, जो लगभग मिर्टेल्स ऑर्डर का कैरेक्टर है, ठीक है। तो इसी के साथ आ, हमारा मिर्टेल्स ऑर्डर का भी जो दो इम्पोर्टेंट Families हैं आपके M.Sc Botany में पूछी जा सकती हैं, Myrtaceae और Lythraceae, उनका हम मेंशन कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं बात करूंगा एक इम्पॉर्टेंट Family का जो कि होगा क्यूकरबिटेसी का, और जो भी उसके आगे आने वाली Families हैं हम उनका भी बात करेंगे। मैं चलता हूं इसी के साथ, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.